हेलो स्टूडेंट, कैसे हैं आप सब? एक बार पुनः आप सभी का आपके अपने चैनल Shiv Coaching Classes पर स्वागत है। और आज का एक महत्वपूर्ण टॉपिक है कूलाम का व्युत्क्रम वर्ग का नियम। इसका कथन क्या है और इसका गणितीय व्याख्या पूरा अंत तक देखिए, पूरा विधिवत समझाऊंगा। साथ में एकांक ध्रुव की पूरी यूनिट पोल किसे कहते हैं, पूरी परिभाषा इसी पे कवर करूंगा। ठीक है स्टूडेंट स्टूडेंट तो ये चैप्टर फाइव क्लास ट्वेल्थ physics का टॉपिक है। तो चलिए शुरू करते हैं। सबसे पहले आपको क्या लिखना है मेरे प्यारे भाइयों कि इस नियम का प्रतिपादन किसने दिया, तो या किसने किया, तो जो नाम है वो किसके आधार पर स्टूडेंट, तो वो कूलाम के ही आधार पर है। तो सन सत्रह सौ पचासी में, कब? सन सत्रह सौ पचासी में फ्रांसीसी वैज्ञानिक, किसने? फ्रांसीसी वैज्ञानिक सी ए कूलाम ने एक नियम प्रतिपादित किया जिसे कूलाम के व्युत्क्रम वर्ग का नियम कहते हैं। तो कब? सत्रह सौ पचासी में फ्रांसीसी वैज्ञानिक अर्थात फ्रांस के वैज्ञानिक थे कौन? सी ए कूलाम। ठीक है, चार्ल्स अगस्टिन कूलाम जिन्हें कहते हैं, चार्ल्स अगस्टिन कूलाम, इन्होंने एक नियम दिया जिसे व्युत्क्रम वर्ग का नियम कहते हैं या कूलाम के व्युत्क्रम वर्ग का नियम कहते हैं। अब देखिए, कूलाम का नियम आपने विद्युत क्षेत्र में पढ़ा था, दो आवेशों के बीच लगने वाला जो बल है वो कूलाम का नियम था। यहाँ पर जो कूलाम का व्युत्क्रम वर्ग का नियम है स्टूडेंट, वो सजातीय ध्रुवों, जैसे आप लोगों ने चुंबकीय ध्रुव पढ़ा होगा है ना, एन और एस, तो दो ध्रुव हैं, चुंबकीय ध्रुव हैं, उनके बीच जो लगने वाला बल है उसके नियम को इन्होंने प्रतिपादित किया। मतलब जैसे कूलाम का नियम जब आएगा वो विद्युत क्षेत्र में आवेशों के बीच लगने वाला बल है। कूलाम के व्युत्क्रम वर्ग का नियम जब आ जाए स्टूडेंट, तो ये कहाँ का बल है स्टूडेंट, तो ध्यान रखिएगा दो चुंबकीय ध्रुवों के बीच लगने वाला बल है। ठीक है, तो सजातीय ध्रुवों के मध्य प्रतिकर्षण बल और विजातीय ध्रुवों के मध्य आकर्षण बल होता है। इन बलों का अध्ययन किया किसने? सन सत्रह सौ पचासी में चार्ल्स अगस्टिन कूलाम ने, और एक नियम दिया जिसे कूलाम का व्युत्क्रम वर्ग का नियम कहते हैं। कंप्लीट स्टूडेंट, चलिए आगे आपको कथन क्या लिखना है। ये कथन महत्वपूर्ण होता है, ठीक है, जो कथन आपको बिल्कुल यहाँ पर लिखा हुआ है कि किन्हीं दो चुंबकीय ध्रुवों के मध्य, देखिए किन्हीं दो चुंबकीय ध्रुवों के मध्य लगने वाला बल उन ध्रुवों के ध्रुव प्राबल्यों के गुणनफल के अनुक्रमानुपाती और उनके बीच के दूरी के वर्ग के व्युत्क्रमानुपाती होता है। अब इसको स्टूडेंट डायग्राम के माध्यम से समझेंगे तो और बेहतरीन होगा। यहाँ पर मैं एक शॉर्टकट मान लेता हूं कि एक बिंदु आपके पास ए है, ठीक है, एक बिंदु ए है स्टूडेंट और दूसरा बिंदु वी है। ये दो बिंदु हैं, इन दोनों बिंदुओं के बीच की दूरी कितनी है, आर है, और इनका ध्रुव प्राबल्य ये आपका मान लेते हैं ए से बी, इनके बीच की जो दूरी है स्टूडेंट यहाँ पे मैं मान लेता हूँ कितना है, आर है। यहाँ से यहाँ तक की दूरी कितनी है, तो आर है, यानी ए और बी के बीच की दूरी कितनी है, आर है। अब स्टूडेंट इसको मैं मान के चलता हूँ एम वन और इसको मान के चलता हूँ कितना, एम टू। एम वन और एम टू ध्रुव प्राबल्य के दो ध्रुव हैं किसी भी चुंबक के। इतना क्लियर।
तो इसमें से आप देखिए किन्हीं भी दो, ये आपके पास एम वन है और ये एम टू है, किन्हीं भी दो ध्रुव प्राबल्य, ये ध्रुव प्राबल्य है ना, किन्हीं भी दो ध्रुव प्राबल्यों के मध्य यहाँ पर चुंबकीय ध्रुव है या ध्रुव प्राबल्य यहाँ पर देख सकते हैं एम वन एम टू, या किन्हीं भी दो चुंबकीय ध्रुवों के मध्य लगने वाला बल एफ है ना, उन ध्रुव प्राबल्यों के गुणनफल के अनुक्रमानुपाती, अर्थात एम वन और एम टू का गुणनफल करके अनुक्रमानुपाती लगाएंगे और उनके बीच की दूरी, ये बीच की दूरी कितनी है, आर है स्टूडेंट, ये दूरी आर है, उनके बीच की दूरी आर के व्युत्क्रम वर्ग, वर्ग के व्युत्क्रमानुपाती होती है। मतलब दोनों द्रव्यमानों के गुण, सॉरी द्रव्यमान नहीं, दोनों ध्रुव प्राबल्यों के गुणनफल के अनुक्रमानुपाती और बीच की दूरी के वर्ग के व्युत्क्रमानुपाती होता है। जैसा कि आप लोगों ने जब कूलाम का नियम पढ़ा था उसमें दोनों आवेशों के गुणनफल के अनुक्रमानुपाती और बीच की दूरी के वर्ग के व्युत्क्रमानुपाती होता था। यहाँ पर स्टूडेंट आवेश के जगह ध्रुव प्राबल्य है और कुछ भी नहीं है। तो किन्हीं भी चुंबकीय ध्रुवों के मध्य लगने वाला बल, ये चुंबकीय ध्रुव है, ए और बी क्या है, चुंबकीय ध्रुव है, किन्हीं भी दो चुंबकीय ध्रुवों के बीच लगने वाला बल उन ध्रुव प्राबल्यों एम वन और एम टू के गुणनफल के अनुक्रमानुपाती और बीच की दूरी के वर्ग के व्युत्क्रमानुपाती होता है। ठीक है, तो चलिए यहाँ पर थोड़ा सा माना लिख लेते हैं कि माना एम वन और एम टू के दो ध्रुव प्राबल्य हैं जिनके बीच की दूरी आर है। तो इतना लिख लीजिए आप, माना एम वन व एम टू ध्रुव प्राबल्यों के दो ध्रुवों के बीच की दूरी आर है। तब अपन क्या करेंगे स्टूडेंट, है ना, इनके बीच यानी कूलाम के व्युत्क्रम वर्ग के नियमानुसार उनके बीच लगने वाला बल, तो यहाँ पर लिख सकते हैं, तो इस नियमानुसार, इस नियमानुसार देखिएगा नियम क्या कहता है कि दो ध्रुवों के बीच लगने वाला बल, दो ध्रुवों के बीच लगने वाला बल अर्थात एफ, एफ किसके समानुपाती है, दोनों ध्रुव प्राबल्यों के गुणनफल के अनुक्रमानुपाती है समानुपाती, यानी एफ अनुक्रमानुपाती M one into M two. तथा स्टूडेंट कहा गया है, तथा जो दूसरा बल लग रहा है वो किसके व्युत्क्रमानुपाती, दूरी के वर्ग, ये हमने वर्ग कर दिया, दूरी के वर्ग के क्या होता है, व्युत्क्रमानुपाती होता है। यहाँ पर आपने क्या कर दिया, एफ व्युत्क्रमानुपाती वन अपान आर स्क्वायर, कहने का मतलब आर स्क्वायर की उल्टा है ना, इसलिए व्युत्क्रम हो गया। अब क्या करेंगे स्टूडेंट, दोनों को मिलाने पर, उपरोक्त दोनों को मिलाकर लिखने पर, तो यहाँ पर लिख लेते हैं दोनों को मिलाकर लिखने पर, दोनों को मिलाकर लिखेंगे, देखिए जो ऊपर है वो ऊपर रहेगा और जो नीचे है वो नीचे रहेगा। तो दूसरे पेज पे करते हैं, यहाँ पर स्टूडेंट थोड़ा ध्यान दीजिएगा, कितना है आपके पास, एफ है तो एफ हो जाएगा समानुपाती एम वन एम टू ऊपर रहेगा और बटे में आर स्क्वायर हो जाएगा। इतना क्लियर। अब स्टूडेंट जब भी समानुपाती नियतांक हटता है, समानुपाती हटता है तो एक नियतांक लग जाता है, तो कि हमने नियतांक लगा दिया एम वन एम टू बटे आर स्क्वायर और इसको अपन ने दे दिया समीकरण एक। कंप्लीट इतना समझ में आ गया कि दोनों ध्रुव प्राबल्यों के गुणनफल के अनुक्रमानुपाती तथा बीच की दूरी के वर्ग के व्युत्क्रमानुपाती होता है। जहां के क्या स्टूडेंट, तो आप यहां पर लिख सकते हैं कि जहां एक क्या के क्या है, जहां के एक आनुपातिक नियतांक है, एक आनुपातिक नियतांक है, आपको पूरे बराबर नंबर मिलेंगे, चिंता करने की जरूरत नहीं है, मैं ऐसा सिस्टम से बता रहा हूँ। जहाँ के एक आनुपातिक नियतांक है जिसका मान ध्रुवों के बीच माध्यम और मात्रकों की पद्धति पर निर्भर करता है। बस आप इतना लिख दें जहां के एक आनुपातिक नियतांक है, इतना क्लियर। अब थोड़ा सा और आगे करना है स्टूडेंट, तो आप लोगों ने देख लिया कथन क्या था कि दो ध्रुवों चुंबकीय ध्रुवों के मध्य लगने वाला बल उन ध्रुवों के ध्रुव प्राबल्यों के गुणनफल के अनुक्रमानुपाती और बीच की दूरी के वर्ग के व्युत्क्रमानुपाती होता है। वही चीज हमने यहाँ पर लगाया, गणितीय व्याख्या में देख सकते हैं। फिर स्टूडेंट यहाँ पर हमने दोनों को मिलाकर लिख दिए और यहाँ पर समानुपाती हटाए तो के लग गया नियतांक, जिसे हम समानुपाती नियतांक भी कहते हैं। चलिए आगे देखते हैं थोड़ा सा। अब इसको एसआई पद्धति में निकालेंगे। किस पद्धति में स्टूडेंट? तो एसआई पद्धति में। तो यहाँ पर डालते हैं एसआई पद्धति में। किस पे? एसआई पद्धति में। एसआई पद्धति में, एसआई पद्धति में इसका मान होता है वायु या निर्वात के लिए। किसके लिए? वायु या निर्वात के लिए, वायु या निर्वात के लिए, वायु या निर्वात के लिए इसकी जो वैल्यू होती है स्टूडेंट जानते हैं कितना होता है? के बराबर होता है mu zero upon four pi henry प्रति मीटर, हेनरी प्रति मीटर, ये हो गया। अब के का मान समीकरण एक में रख दो। के का मान कहाँ रखोगे? समीकरण एक में। तो लिखते हैं यहाँ पर के का मान समीकरण एक में, के का मान रखने पर रख दीजिए, कितना वैल्यू पुट होगा, मतलब फाइंड होगा आपके पास। यहाँ पर पुट फर्स्ट समीकरण में पुट करेंगे तो एफ बराबर देखिए कितना हो जाएगा, के के जगह कितना हो जाएगा, mu zero upon four pi हो जाएगा। और आपके पास एम वन एम टू तो हाई है, एम वन एम टू बटे कितना हो जाएगा, आर स्क्वायर हो जाएगा। और इसको आप दे दें समीकरण दो दे दें, ठीक है। और बल का मात्रक क्या होता है स्टूडेंट? न्यूटन। तो यहाँ पर आप लिख सकते हैं न्यूटन, बल का मात्रक न्यूटन होता है तो यहाँ पर लिख सकते हैं न्यूटन, गलत नहीं कहलाएगा, ठीक है ना। बल का मात्रक न्यूटन होता है, क्योंकि कई बच्चे फिर कमेंट करने लगते हैं सर कि इसको आपने नहीं बताया, यहाँ पर न्यूटन होना चाहिए। अब दोस्तों यहाँ पर जो म्यू जीरो का मान होता है, किंतु यदि मैं यहाँ पर लिख देता हूँ, किंतु जो म्यू जीरो का मान होता है स्टूडेंट, यहाँ पर मैं लिख देता हूँ, ये थोड़ा सा स्केच नहीं चल रहा है, होता है इसकी value four four pi into ten to power minus seven henry प्रति मीटर। तो जब इस पे वैल्यू पुट करेंगे तो जानते हैं कितना आएगा, फोर पाई से फोर पाई कट जाएगा तो एफ बराबर आ जाएगा, कितना आ जाएगा, म्यू जीरो का मान रखेंगे, सॉरी सॉरी तो ten to power minus seven आ जाएगा into M one M two बटे आर स्क्वायर होगा। इसको समीकरण तीन दे दें। अब कैसे आएगा, तो फोर पाई रखेंगे तो फोर पाई से फोर पाई कट जाएगा, ten to power minus seven आएगा। इतना हो गया कंप्लीट, आप इतना कर देंगे काफ़ी है। यही आपका क्या है, वायु या निर्वात के लिए दो चुंबकीय ध्रुवों के बीच लगने वाला बल। ये स्टूडेंट आपको ये आपने क्या निकाल लिया है, कूलाम के व्युत्क्रम वर्ग का नियम। अब इसी से स्टूडेंट एकांक ध्रुव निकालेंगे। थोड़ा सा समझिएगा, एकांक ध्रुव यहाँ से निकाल कर मैं आपको दिखा रहा हूँ। एकांक ध्रुव क्वेश्चन आया आया करता है कि एकांक ध्रुव को भी परिभाषित कीजिए। क्या निकालना है स्टूडेंट, एकांक ध्रुव। एकांक ध्रुव के लिए आपको करना क्या पड़ेगा, थोड़ा सा बेसिक समझिएगा कि आपके पास समीकरण तीन है, हम समीकरण तीन से ही लेकर चलेंगे, समीकरण तीन से लेकर चलेंगे, ठीक है ना। यदि हम F बराबर कितना रख दें, दस घात माइनस सात न्यूटन, देखिएगा दस घात माइनस सात न्यूटन, ये किसका मान रखना है, F बराबर दस घात माइनस सात न्यूटन। यदि R यानी दोनों का डिस्टेंस यानी कितना हो, एक मीटर हो, इकाई जिसे कहते हैं, तथा ध्रुव प्रबल यानी तथा स्टूडेंट जो ध्रुवों का मान है, ध्रुव प्रबल का मान समान हो, एम वन और एम टू बराबर हो एम के, ठीक है, तब तब स्टूडेंट ध्यान दीजिएगा एफ बराबर इतना हो जाएगा, तो समीकरण तीन में एफ का मान ten to power minus seven रख देंगे, equal ten to power minus seven रख देंगे, एम और एम रख देंगे, नीचे भी एक हो जाएगा, पूरा कट कर आ जाएगा एम स्क्वायर बराबर एक, तो एम बराबर आ जाएगा प्लस माइनस एक। देख सकते हैं ये एकांक मान आ चुका है। अर्थात स्टूडेंट हम यदि बात करें कि ध्रुवों के बीच की दूरी क्या हो, एकांक हो, और कहाँ पे रखा हो, वायु निर्वात पर रखा हो, और ध्रुव क्या है, समान हो। अर्थात दो एकांक ध्रुव जब समान होते हैं और वायु निर्वात में एक मीटर की दूरी पर रखे होते हैं, तब उनके बीच जो लगने वाला बल है वो एकांक ध्रुव के समान होता है। तो थोड़ा सा यहाँ पर हिंदी में लिखकर दिखा देता हूँ, तो इतना आप लोग लिख लीजिए। एकांक ध्रुव वह ध्रुव है जो वायु निर्वात में एक मीटर, देखिए ना आर बराबर मैंने एक मीटर माना है, वायु निर्वात में एक मीटर की दूरी पर स्थित है और समान, देखिए स्थित समान परिमाण की, ये समान परिमाण के सजातीय ध्रुव को कितना न्यूटन बल से, दस घाते माइनस सात न्यूटन बल से क्या करते हैं, प्रतिकर्षित करते हैं। तो वो जो ध्रुव होते हैं एकांक ध्रुव कहलाते हैं। मतलब जब दोनों ध्रुवों के बीच जो ध्रुवता हो समान हो और बीच की दूरी एक हो और कितने बल से आकर्षित करें, दस घाते माइनस सेवन न्यूटन बल से आकर्षित करें, तो वो ध्रुव क्या कहलाते हैं, एकांक ध्रुव कहलाते हैं। और ध्रुव प्राबल्य का एसआई मात्रक एम्पियर मीटर होता है। क्या होता है, एम्पियर मीटर। ध्रुव प्राबल्य का एसआई मात्रक होता है एम्पियर मीटर। स्टूडेंट तो इस प्रकार से देख सकते हैं आपका जो कूलाम का व्युत्क्रम वर्ग का नियम वो कंप्लीट हो चुका है। आशा करता हूँ ये वीडियो आपको पसंद आई पसंद आए तो प्लीज लाइक कर देना, दोस्तों के साथ शेयर कर देना, नहीं है तो चैनल को सब्सक्राइब कर बेल आइकन प्रेस कर लेना। मिलते हैं अगले वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद, वंदे मातरम।